हेलो गाइस तो आज हम लोग बात करेंगे लेसन नुबर 32 वाउल साउंड्स टू एक्ससाइज यहां पर देख लेते हैं यहां पर सीप और शीप इस वर्ट्स में जो साउंड आ रहे हैं उस साउंड से आपको यहां पर तोटल यहां पर फाइफ वर्ट्स बनाने ठीक है तो म अपने मन से भी मतलब खुद से भी सोच करके आप लोग लिख सकते हैं यहां पर देख लेते हैं प्रैक्टिस यह टंग ट्विश्टर हैं यह आपको प्रैक्टिस के लिए दिया गया है इससे सिर्फ आपको पढ़ना है और समझना है कि कैसे टंग ट्विश्टर बनते हैं यहां पर देख लेते हैं, make your own tongue twister, अब same इन ही words से, आपको इन ही words के sounds से, क्या करना है, यहां पर, tongue twister एक बनाना है, जो paragraph में हो, ठीक है, तो आइए मैंने एक tongue twister ऐसे लिया है, reach Robin, rain in, reach Robin, rain in, rain on road to reach Raynaud's, and rented room near restaurant Rajnikan, ठीक है, इस टाइप से आपको, tongue twister बनाना है, आप खुद से भी बना सकते हैं, सोच करके, इन सब words के uses से, ठीक है, यहां पर देख लेते हैं, exercise B देख लेते हैं, यहां पर भी आपको बनाना है, shirt and shirt sound, word में जो sound आ रहे हैं, उन्हीं sound से आपको यहां पर words बनाना है, ठीक है, तो आईए मैंने, यहां पर मैंन हट, church, luck, तो इस type से आपको यहां पर बनाना है, ठीक है, यहां पर आपको इसी type से यहां पर words लिखना है, आप यह भी words लिख सकते हों, जो मैंने लिखा है, या फिर आप खुद से भी सोच करके लिख सकते हैं, सेम यहां पर भी practice के लिए दिया हुआ है, टंग twister है, सेम इ words के sound से, ठीक है, तो मैंने एक टंग twister यहां बनाया, आई देख लेते हैं, टंग twister, such a sort of search and research will makes you somebody a scientist और संथ, तो इस type से आप यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है, आप खुद से भी बना सकते हैं, टंग twister, और जो मैंने बनाया, वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, और मैं हो या ना हो, बस टंग twister में यह होना चाहिए, कि जो आपको जिस sound से words बन रहे हैं, वो words, वो sound जरूर होने चाहिए, उस sentence में, ठीक है, बस, नौ exercise C देख लेते हैं, read a loud running record, इसमें आपको सिर्फ यह पढ़ना है, ठीक है, class में आपको loudly यह पढ़ाया जाएगा, और कुछ नहीं है, यह सिर्फ reading है, ठीक है, thank you so much, I hope आप लोगों को समझ में आया हो,